Hello student, welcome to my channel innovation wifi study. I am Roshan. आज अपन शुरू करने जा रहे हैं exercise one point one, class ninth N C E R T book new syllabus पे है। तो exercise one पॉइंट वन आज की क्लास में हम कंप्लीट करेंगे। इससे पहले हमने इसका इंट्रोडक्शन पढ़ लिया है और एग्जाम्पल वन और टू हमने कंप्लीट कर लिए हैं, तो वो आप पहले देख लीजिएगा, इसके बाद में ये क्लास फॉलो कर कीजिएगा। अगर वो क्लास आपने नहीं देखी है तो इस क्लास के आई बटन पे या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लास को फॉलो कर सकते हैं। इसका पहला क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा होगा, क्या पूछा गया है इसमें देखिएगा। हमें बोला गया है कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या ही है, क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, क्या इसे आप P upon Q के रूप में लिख सकते हैं, जहां पे P और Q पूर्णांक हैं। P और Q पूर्णांक है, P not equal zero. पूर्णांक आप जानते हैं क्या होता है। हम यहां से लिखेंगे हाँ शून्य एक परिमेय संख्या है, इसे हम इसे हम P upon Q के रूप में रूप में लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। कैसे भी हम लिख सकते हैं इसको जीरो अपॉन में एक लिख सकते हैं, P upon Q के रूप में लिख सकते हैं, जीरो बटा एक लिख सकते हैं, जहां पे P और Q, यहाँ पे ये हमारे पास में हो जाएगा P upon में Q, जहां पे P बराबर क्या है जीरो है और Q बराबर क्या है वन, जो कि पूर्णांक संख्याएं हैं, जो कि पूर्णांक संख्या है, जो कि पूर्णांक है, जो कि पूर्णांक संख्याएं हैं। हम इसको लिख सकते हैं P zero एक परिमेय संख्या है, शून्य एक परिमेय संख्या है, जिसको हम P बटा Q के रूप में लिख सकते हैं। जीरो बटा एक is equal to P upon में Q, P zero है Q one है, जो कि एक पूर्णांक है। क्लियर हुआ? अब ये इसके सेकंड नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। ये हमारे पास में सेकंड नंबर क्वेश्चन है, थ्री और फोर के बीच में छह परिमेय संख्याएं ज्ञात करो। अब इसका सॉल्यूशन करते हैं। एग्जाम्पल में मैंने बताया था, जैसे तीन प्लस में चार के बीच में कितनी संख्याएं देखनी है, छह परिमेय संख्याएं देखनी है। तो छह प्लस में एक बराबर हमारे पास में क्या होगा, सात होगा। अब तीन कब आता है, कौन सी संख्या में सात का भाग देने से तीन आएगा, तो तीन बराबर हमारे पास में होता है इक्कीस बटे सात। वह चार कब होता है भी, किस में भाग देंगे सात, किस संख्या में सात का भाग देंगे चार आए, तो अट्ठाईस बटे सात हमारे पास में चार आ जाता है, इक्कीस बटे सात हमारे पास में तीन आ जाता है। तो तीन व चार के बीच में छह परिमेय संख्या, परिमेय संख्या बराबर। अब आप लिखोगे, कंटिन्यू लिख दोगे, बाईस, इक्कीस और अट्ठाईस के बीच में, जैसे आपने लिख दिया बाईस बटे सात, आपने लिख दिया तेईस बटे सात, आपने लिख दिया चौबीस बटे सात, आपने लिख दिया पच्चीस बटे सात, आपने लिख दिया छब्बीस बटे सात और आपने लिख दिया सत्ताईस बटे सात। ये हमारे पास में छह कंटिन्यू लगातार हमने ये लिख दिया। परिमेय संख्याएं होगी जो तीन और चार के बीच में है। तीन और चार के बीच में परिमेय संख्याएं इस प्रकार से रिप्रेजेंट कर देना। छह संख्याएं पूछी है तो छह प्लस में एक कर देना, सात संख्याएं पूछे तो सात प्लस में एक कर देना। सिमिलरली इसी प्रकार से चार संख्याएं पूछे तो चार प्लस में एक कर देना। ये क्लियर हुआ क्या? Second number question ditto copy है, एग्जाम्पल करवाया था मैंने आपको। अब चलते हैं इसके तीन नंबर क्वेश्चन पे। अब इसका हमें सॉल्यूशन करना है, तो यहाँ पे क्या पूछा गया हमसे, तीन बटे पांच और चार बटे पांच के बीच में पांच परिमेय संख्या लिखो। अरे चलो ठीक है, लिख देते हैं। हम क्या करेंगे, तीन बटे पांच को हम ये लिख सकते हैं क्या, ऊपर नीचे मैंने दस से मल्टीप्लाई करा दिया तो तीस बटे पचास। वह चार बटे पांच को क्या लिख सकते हैं, इसको मैंने दस से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करवा दिया तो इसको ये लिख सकता हूं क्या, चालीस बटे पचास। तो हमें अब तीन बटे पांच और चार बटे पांच की बजाय तीस बटे पचास और चालीस बटे पचास के बीच में पांच परिमेय संख्याएं लिखनी है, तो पांच परिमेय संख्याएं लिखोगे, पांच परिमेय संख्या बराबर कितनी हो जाएगी, एक तो हमारे पास में इकतीस बटे पचास, एक हमारे पास में बत्तीस बटे पचास, एक हमारे पास में तैंतीस बटे पचास, एक हमारे पास में चौंतीस बटे पचास और एक हमारे पास में पैंतीस बटे पचास। ये हमारे पास में पांच परिमेय संख्याएं होगी। अगर इसी प्रकार से आगे पूछे तो छत्तीस बटे पचास, सैंतीस बटे पचास, अड़तीस बटे पचास और उनचालीस बटे पचास, जितनी संख्याएं पूछी जाती है उतनी हम बना सकते हैं इससे। और आप एक फॉर्मूला आपको मैंने ये भी बताया था कि a plus में b बटे दो से भी आप कर सकते हैं। जैसे a का मान तीन बटे पांच है, b का मान चार बटे पांच है, दोनों को जोड़ दो और दो का भाग लगाते जाओ। इस प्रकार से भी इस फॉर्मूले से भी आप क्या निकाल सकते हैं, परिमेय संख्याएं निकाल सकते हैं, रेशनल नंबर निकाल सकते हैं। क्लियर हुआ? अब इसके देखिएगा लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, चार नंबर क्वेश्चन पे हमें दिया गया है कि नीचे दिए गए कथन सत्य हैं या ट्रू है या फॉल्स असत्य हैं, कारण के साथ अपने उत्तर दीजिएगा। ठीक है, अब यहां से पहला ही पढ़ते हैं, स्टेटमेंट क्या दिया गया है, प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, यस होती है, सही है भाई, सत्य है। <coughs> कैसे? जैसे हमारे पास में प्राकृत संख्या है पांच, तो वो पूर्ण संख्या में आएगी। सात प्राकृत संख्या लेंगे तो वो भी पूर्ण संख्या में आएगी। यहां नौ एक प्राकृत संख्या ही है, प्राकृत संख्या है जो कि एक जो कि एक पूर्ण संख्या भी है, पूर्ण संख्या भी है। यानी नौ एक प्राकृत संख्या है, प्राप्त लिख दिया गया, प्राकृत लिख दिया यहाँ पे, नेचुरल नंबर प्राकृत संख्या है जो कि एक पूर्ण संख्या भी है। सिमिलरली आप कोई भी संख्या प्राक प्राकृत नेचुरल नंबर उठाओ, ये होल नंबर में आएगा, लेकिन होल नंबर नेचुरल नंबर में कभी नहीं आ सकता, क्योंकि होल नंबर में जीरो आता है और वो प्राकृत संख्या में नहीं आता। सेकंड नंबर देखो, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है। प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है, नहीं, असत्य है। कैसे असत्य? जैसे मैं इसका रीजन भी दूंगा आपको। यानी प्रत्येक पूर्णांक मेरे पास में, जैसे पूर्णांक आ गया माइनस के पांच एक पूर्णांक है, माइनस के पांच एक पूर्णांक संख्या है, पूर्णांक है जो कि पूर्ण संख्या नहीं है, पूर्ण संख्या नहीं है, क्योंकि पूर्ण संख्या पॉजिटिव में होती है हमेशा। पूर्ण संख्या एक पॉजिटिव नंबर होता है, जीरो प्लस में पॉजिटिव नंबर, तो वो क्या होते हैं, पूर्ण संख्या होती है। लेकिन माइनस पांच पूर्णांक में आता है लेकिन पूर्ण में नहीं आता, इसलिए असत्य है। तीसरी कंडीशन देखो, इसके क्या दिया गया है, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या, प्रत्येक परिमेय संख्या p बटा क्यू एक पूर्ण संख्या हो सकती है क्या? नहीं हो सकती। असत्य बात है ये तो बिल्कुल असत्य है। क्यों? रीजन देखो, p बटा क्यू के रूप में कोई संख्या, जैसे परिमेय संख्या लिख दिया मैंने दो बटे तीन, एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है जो कि एक पूर्ण संख्या नहीं है, जो कि एक पूर्ण संख्या नहीं है।
जो कि एक पूर्ण संख्या नहीं है। भी परिमेय संख्या तो है लेकिन पूर्ण संख्या नहीं है। पूर्ण संख्या क्या होती है? जीरो, एक, दो, तीन, पांच, सात, नौ, इस प्रकार से कंटिन्यू प्राकृत संख्याएं प्लस में जीरो ऐड करते हैं तो वो पूर्ण संख्याओं में कन्वर्ट हो जाता है, पूर्ण संख्याएं बन जाती हैं। तो दो बटे तीन एक परिमेय संख्या है जो कि एक पूर्ण संख्या नहीं है। क्लियर हुआ क्या? अब इसके चार क्वेश्चन थे, हमने चारों क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। तो ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं बच्चे। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम पूरा कोर्स इसी चैनल पे अच्छे तरीके से कंटिन्यू करने वाले हैं और हमारी डेली क्लास आपको मिल जाएगी, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगी बेल आइकन को दबा लें ताकि हमारे चैनल पे आने वाली प्रत्येक वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।